नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने जो पौधा लेकर आया हूं उसे आप देखिए, पहचानिए। अगर पहचान सकते हैं तो पहचान लीजिए, अगर नहीं आप पहचान पाएंगे तो मैं इसका पहचान भी बताऊंगा और इस पौधे का नाम भी आपको बताऊंगा, क्योंकि मेरा काम है हर एक पौधे की पहचान बताना, नाम बताना और उन पौधों के फायदों के बारे में बताना। तो पहले आप देखिए, पहचानिए, क्या पहचान पाए? तो चलो दोस्तों, अगर नहीं पहचान पाए तो मैं आपको बता देता हूं, इस पौधे का नाम है जमाल गोटा। दोस्तों, यह सुंदर सुंदर दिखने वाला पौधा जमाल गोटा का, इसके नाम को सुनकर लोग डर जाते हैं। पता है क्यों डर जाते हैं? अगर नहीं पता है तो आप जान लीजिए, जमाल गोटा के नाम से लोग इसलिए डर जाते हैं क्योंकि जमाल गोटा का अगर कोई सेवन कर ले तो वह सुबह से शाम तक बाथरूम के अंदर बंद रहेगा और मतलब उसका पेट साफ होता रहेगा, साफ होता रहेगा, उसको एक मिनट के लिए भी छुट्टी नहीं मिलेगा। इसी को कहते हैं जमाल गोटा। लोग इससे डरते हैं कि कहीं जमाल गोटा तो नहीं खिला दिया किसी ने किसी को। तो दोस्तों, यह है जुलाब का दवा। लेकिन शायद आपको यह नहीं पता है कि यह जुलाब का दवा जमाल गोटा एक अमृत के समान है। जिस तरह से हम अपने घर को साफ करने के लिए तरह तरह के केमिकल यूज करते हैं, फिनेल यूज करते हैं, यहाँ तक कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो गंदे जगह को साफ करने के लिए ब्लीचिंग यूज करते हैं, तेजाब यूज करते हैं। तो दोस्तों, आप अपने गंदे एरिया को साफ करने के लिए तरह तरह के केमिकल यूज करते हैं। क्यों केमिकल यूज करते हैं? इसलिए ना कि यहाँ की गंदगी सारा का सारा साफ हो जाए। क्यों यूज करते हैं? इसीलिए ना कि यहाँ की गंदगी सारा का सारा साफ हो जाए, किसी तरह का बीमारी हमें न लग पाए। तो ठीक उसी तरीके से दोस्तों, आयुर्वेद की दुनिया में यह जमाल गोटा पेट को साफ करने वाला, यानी पेट की गंदगी को निकालने वाला एक बहुत ही महापरम औषधि है। आयुर्वेद की दुनिया में इसका बहुत नाम है। जिस तरह से हम अपने घर को साफ करके स्वस्थ बना देते हैं, उसी तरीके से यह शरीर हमारे जीवन के लिए, हमारे धड़कन के लिए, हमारे अंग अंग के लिए एक घर है। और इस घर को साफ करने के लिए कभी न कभी हमें जमाल गोटा का इस्तेमाल करना चाहिए। तो हाँ दोस्तों, इस जमाल गोटा का सेवन करने से पेट साफ होता है, आंत साफ होता है। और जब पेट साफ होता है, आंत साफ होता है, पेट के अंदर पड़े हुए गंदे सड़े गले मल बाहर निकल जाते हैं पानी बन के तो हमारा पेट बिल्कुल स्वस्थ हो जाता है। पता है दोस्तों, जब पेट स्वस्थ हो जाता है तो पेट के अंदर किसी भी तरीके का कोई गंदगी नहीं रहता है। और जब गंदगी नहीं रहता है तो पेट के अंदर एसिडिटी, गैस नहीं बनता है। और पता है दोस्तों, गैस एसिडिटी अगर बनता है तो हमारा ब्रेन काम करता नहीं है। हमें उलझन सा होता है, घबराहट सा होता है। तो दोस्तों, उलझन घबराहट को दूर करने के लिए कभी कभी आयुर्वेदिक वैद्य विशारदों ने क्या किया? रोगियों को जमाल गोटा खिलाया, लेकिन कितना खिलाया? बीमारी के हिसाब से खिलाया। कुछ को एक रत्ती खिलाया तो कुछ को एक सरसों के दाने के बराबर खिलाया, किसी को एक चावल के बराबर खिलाया। तो दोस्तों, इसका भी एक डोज है। डोज के हिसाब से अगर हम इसका सेवन करते हैं तो यह हमारे लिए अमृत के समान है। और अगर ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो नुकसान भी है। लेकिन हाँ दोस्तों, आप इस पौधे को इस्तेमाल नहीं कीजिए, मात्र मैं आपको इस पौधे की पहचान दिखा रहा हूँ और इसके फ़ायदे के बारे में बता रहा हूँ। जब भी आप इस्तेमाल कीजिएगा तो किसी अच्छे वैद्य हकीम के निगरानी में ही इस जमाल गोटी यूज़ करना, इस्तेमाल करना, क्योंकि दोस्तों यह बहुत ही खतरनाक औषधि है और जितना खतरनाक है उतना ही फ़ायदेमंद भी है। लेकिन जो लोग इसके फ़ायदे के बारे में जानते हैं, वही लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं। और जो लोग इसके फ़ायदे के बारे में नहीं जानते हैं तो मात्र इसे एक मामूली सा पौधा समझते हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, ये है जमाल गोटा का पौधा। पौधा करीबन दो फुट से लेकर पाँच फुट तक बड़ा से बड़ा होता है और यह पौधा कहीं भी उत्पन्न हो सकता है। अधिकतर मैंने तो इसे पथरीले जमीनों पे ही देखा है। और अगर कहीं कहीं आप देखेंगे तो आपको यह बंजर ज़मीन में भी मिल जाएगा देखने के लिए, क्योंकि दोस्तों इस पौधे को अधिकतर पानी की ज़रूरत नहीं होता है। इस पौधे के अंदर बहुत ही अधिक पानी का अंश इसके पौधे के अंदर होता ही होता है। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, इसके गोल गोल फल होते हैं, एरंडल के फल के जैसे सूखने के बाद यह फल फट जाते हैं और जब यह फल कच्चा होता है तो हरा हरा होता है और जब सूख जाता है तो काला काला हो जाता है। इसके अंदर बीज भी निकलता है एरंडल के बीज के जैसा, उसी बीज से तेल भी निकलता है और उसी तेल को आयुर्वेदिक औषधि में इस्तेमाल किया जाता है। और इसके पत्ते तो आप देख रहे हैं, देख लीजिए पत्तों का डिज़ाइन, ताकि आपको यह पौधा कहीं भी दिखाई दे तो आप इसे तुरंत पहचान सके और अपने रोगों में इस्तेमाल करें। लेकिन दोस्तों, आप डायरेक्ट इस पौधे का इस्तेमाल कतई करना नहीं, मैं डायरेक्ट आपको बता दे रहा हूँ, क्योंकि यह पौधा बिना आयुर्वेदिक वैद्य के देख रेख के बिना इस पौधे का, इस फल का, इसका कोई भी चीज़ इस्तेमाल करना हानिकारक ही होता है। मैं आपको सिर्फ़ इस पौधे की पहचान दिखा रहा हूँ, देख लीजिए। तो दोस्तों, अब हम चलते हैं इसके बारे में और कुछ फ़ायदा जाने कि यह पौधा हमारे शरीर के किन किन बीमारियों को ठीक करता है। तो दोस्तों, आप तो जान ही गए कि यह पौधा पेट को तो साफ़ करके शरीर को नया कर देता है, लेकिन हाँ अगर किसी को मान लीजिए चटनिया रोग हो गया है, बाल उड़ रहा है, झड़ रहा है, यहाँ से वहाँ से, एक रोग होता है बाल झड़ने वाला, उस रोग में क्या होता है, बाल यहाँ से वहाँ से चारों तरफ़ से उड़ जाता है। तो उस रोग के लिए बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि है। मात्र इसके बीजों को पीस कर आप उड़े हुए बाल की जड़ में अगर रख देंगे तो वहाँ पर छाले पड़ेंगे, जख्म होगा, वह जख्म ठीक होने के बाद वहाँ बाल उगने लगेंगे। लेकिन हाँ दोस्तों, इस जमाल गोटा का तासीर बहुत ही गर्म होता है। गर्म होने के कारण अगर आप इसे सर पे लगाते हैं तो वहाँ पर छलका उठ जाता है, यानी फोड़ी फुंसी हो जाता है। तो आप चिंता नहीं कीजिएगा, अगर फोड़ी फुंसी हो जाता है तो होने दीजिए। जब इसका जख्म होकर फूट जाएगा, वहाँ जख्म हो जाएगा तो उस जख्म का आप दूसरा इलाज कीजिए, आपको वह जख्म ठीक होगा तो जहाँ का बाल उड़ा हुआ है वहाँ पर बाल उगने लगेगा। लेकिन सुनिए दोस्तों, किस रोग में लगाना है वो जान लीजिए। एक रोग होता है धवल चटनिया रोग। अब गंजापन है तो उसमें मत लगा लीजिएगा। जो रोग होता है, जिसमें कीटाणु होता है, उसमें आपको लगाना है। तो उस रोग का पहचान क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, अगर मान लीजिए बाल उड़ गया है और जहाँ से बाल उड़ा है उस जगह का स्किन, त्वचा एकदम चमकीला है, चमक रहा है, ऐसा लगता है कि यहाँ कभी बाल था ही नहीं, तो समझ जाना उसी रोग का यह दवा है जमाल गोटा। तो इस तरह से दोस्तों इसके फ़ायदे तो बहुत सारे हैं, लेकिन मैं आपको इसका अधिक फ़ायदे अभी नहीं बताऊँगा क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा होता जा रहा है और आप लोग छोड़कर भाग जाते हैं, पूरा पूरा वीडियो देखते नहीं, क्योंकि भाई मैं भी समझता हूँ कोई भी इंसान कितना बड़ा वीडियो देख सकता है, एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट, आठ आठ दस दस मिनट के वीडियो कौन देखेगा, कोई भी भाग जाए छोड़कर। इसलिए मैं इस वीडियो का ही अंत करता हूँ, समाप्त करता हूँ। तो चलो दोस्तों, अगर मेरी जानकारी लाभदायक हो, फायदेमंद हो, तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.